Hey guys, welcome on my channel and आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ painting बनाना। तो ये जो painting है uh, ये मैं बनाऊँगी एक्रेलिक कलर से। uh, ये ये एक्रेलिक कलर होगा, ये कैमलिन का एक्रेलिक कलर है। एंड uh, इसमें हम यूज़ करेंगे ए फोर साइज़ का पेपर। तो ये जो है ये वीडियो इसमें मैं चार painting बनाने वाली हूँ और वीडियो को शुरू से एंड तक आपको देखना पड़ेगा क्योंकि चारों टाइप की painting जो है वो थोड़ी थोड़ी डिफरेंट है। डिज़ाइन तो काफ़ी डिफरेंट है बट टेक्निक भी थोड़ा डिफरेंट है। तो आपको बहुत सारी टेक्निक सीखने को मिलने वाली है इस वीडियो में। ये जो painting है ये स्पेशली बिगनर्स के लिए है एंड जो बच्चे अभी painting सीखना चाहते हैं उनको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसे like करना, शेयर करना एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी थी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो।
सो गाइज़, मैंने यहाँ पे कार्डबोर्ड लिया है और कार्डबोर्ड या हार्डबोर्ड कुछ भी हो या ईज़ल हो, उसके ऊपर मैंने पहले इसको painting के लिए पेपर को सेलो टेप से पेस्ट कर लिया है अच्छे तरीके से। एंड अभी मैं Sponge के साथ कलर को मिक्सअप कर रही हूँ। तो कलर आप अपने अकॉर्डिंग, आप चाहो तो शेड चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैं जो है रेड और ऑरेंज का शेड जो है वो यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो इसकी जगह पे ग्रीन का यूज़ कर सकते हो शेड, येलो का शेड सिर्फ यूज़ कर सकते हो, ग्रे यूज़ कर सकते हो। बहुत सारे कलर ऑप्शंस होते हैं, तो कलर आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग यूज़ करोगे। और यहाँ पे क्योंकि Sponge का यूज़ कर रहे हैं तो जब भी आप दूसरा कलर यूज़ करोगे और अगर आप चाहते हो कि वो कलर दूसरे कलर में मर्ज ना हो तो उसके लिए आपको Sponge को बार बार वॉश करके अच्छे तरीके से सुखा करके यूज़ करना पड़ेगा। और बहुत ज़्यादा कलर में वाटर को मिक्स नहीं करना है। कलर को ड्राई रखोगे आप तो ही, क्योंकि कलर ऑलरेडी लिक्विड तो होता ही है, तो अगर आप उसको बहुत ज़्यादा लिक्विड कर दोगे तो वो टेक्सचर नहीं आ पाएगा। तो टेक्सचर के लिए आपको कलर को थोड़ा ड्राई ही रखना पड़ेगा और इस तरीके से आप उसको टैप टैप कर कर के इस तरीके से पेपर पे इसको मिक्सअप करेंगे कलर को। तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ना मैंने पेपर जो है बहुत ही सिंपल पेपर लिया है जिस पे ज़ेरॉक्स कॉपी निकालते हैं वो पेपर है। तो ये पेपर बहुत ही लो क्वालिटी का पेपर है और आप क्योंकि मुझे सिर्फ painting सिखानी थी आपको तो इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। आप अच्छे पेपर का यूज़ करना ताकि painting जो है आपकी ज़्यादा ड्यूरेबल होगी, ज़्यादा अच्छी होगी, आप उसको फ्रेम भी करा पाओगे। और कलर को आप जैसे देख रहे हो कि जैसे मैंने पहले डार्क किया था तो वहाँ पे डार्क के बाद मैं उसके ऊपर लाइट कलर को फिर से उसके ऊपर टैप टैप कर रही हूँ क्योंकि हमें जो है इसको मिक्स करना है कलर को। तो जहाँ भी आपको लगता है कि बैलेंस नहीं हो रहा है कलर, वहाँ पे आपको उसको वापस से कलर को यूज़ करना है उस जगह पे, इस तरीके से। और फ्रेंड्स, जो भी मैं वीडियो बनाती हूँ, मैं इसमें आपको एक एक छोटी छोटी सी टेक्निक सारी चीज़ें मैं बताती हूँ। तो इसलिए मैं बताती हूँ क्योंकि मैं आ, कुछ भी चीटिंग आपके साथ नहीं करना चाहती। मैं चाहती हूँ कि आपको जो भी मिले, आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो कि जिसने बनाया है उसने तो बना लिया बट उसने बहुत सारी चीज़ें छुपा ली कि मैंने आ, ये चीज़ किया है और ये मैं नहीं बताने वाली। तो ऐसा नहीं करूँगी मैं मैं आपको हर एक चीज़ ईमानदारी से बता रही हूँ। तो अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे ज़रूर बताना। और यहाँ पे मैं क्योंकि बैकग्राउंड में मुझे लाइट दिखाना है तो मैं अभी ब्लैक कलर का यूज़ कर रही हूँ और ब्लैक कलर से मैं साइड में ट्री बनाऊँगी और ट्री के साथ मैं थोड़े लीव्स भी बनाऊँगी उसके ऊपर, और जो लीव्स होंगे उनमें भी मैं इन्हीं शेड्स का यूज़ करूँगी। ट्री बनाते टाइम आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है क्योंकि ट्री के जो ब्रांचेस होते हैं वो डिपेंड करता है आप कौन सा ट्री बना रहे हो, क्योंकि बहुत सारे ट्रीज़ होते हैं जिनके की आ, मतलब ब्रांचेस होते हैं वो स्ट्रेट होते हैं, तो और बहुत सारे ट्रीज़ में ब्रांचेस ही नहीं होते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, कहीं ऐसा ना हो कि आप दो टाइप के ट्रीज़ को एक ही ट्री में मिक्स कर दो, तो ऐसा नहीं करना फ्रेंड्स। और उसके जो ब्रांचेस हैं उनके जो नेचुरल जो उनका जो फ्लो होता है उसको आपको ध्यान में रखते हुए आपको ब्रश को चलाना है। और जैसे कि आप देख सकते हो कि ब्रश को पहले आपको ज़्यादा चौड़ा करके चलाना है, फिर आपको उसको हल्का करते जाना है। इस तरीके से उसको पतला करना है आपको लास्ट में, क्योंकि आपने ट्री देखा होगा, ट्री ऐसे ही होते हैं, तो आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है। painting भले ही मॉडर्न हो बट जो चीज़ें नेचुरली जो चीज़ें हैं उनको हम चेंज नहीं कर सकते, तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हो। एक साइड में मैं लाइट कलर का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि आ, मैं ये दिखाना चाह रही हूँ कि लाइट आ रहा है, तो इस painting में जो है लाइट मैंने राइट साइड से लाइट को दिखाया हुआ है। आप लाइट का डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हो, सेम कॉपी नहीं करना। अगर आपको आपको चीज़ें जब समझ में आ जाती हैं तो आप उसमें थोड़ा अपना दिमाग लगा कर भी उसको थोड़ा अलग बना सकते हो। ज़रूरी नहीं कि सेम टू सेम आप कॉपी करो। और जो भी बच्चे मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि अभी समर वेकेशन का टाइम है तो सिचुएशन थोड़ी सी अभी उतनी अच्छी नहीं है, बट फिर भी बच्चे घर में बैठे बैठे बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मेन पर्पस यही है कि हमारे जो किड्स हैं वो बोर ना हो और वो नई नई चीज़ें सीख सकें। और अगर ये वीडियो मेरी ज़रा भी आपको हेल्पफुल कर पा हेल्पफुल लगी है तो आप मुझे ज़रूर बताना। और इस तरीके से ब्रांचेस बनाने के बाद हम लीफ वाला जो पार्ट है उसके ऊपर जो हमारा हाफ इंच का ब्रश है, फ्लैट ब्रश है, हाफ इंच का ब्रश है फ्रेंड्स। इसके क्योंकि painting के साइज़ के अकॉर्डिंग आप ब्रश को यूज़ करते हो, तो मैंने यहाँ पे हाफ इंच का ब्रश यूज़ किया है। और ब्रश से मैं उसको, क्योंकि मुझे लीव्स का जो डायरेक्शन दिखाना है वो डायरेक्शन मैं इसमें कर रही हूँ। और अभी मैंने मिडिल टोन टोन यूज़ किया है, फिर मैं लाइट टोन यूज़ कर रही हूँ, फिर मैंने डार्क टोन भी इसमें यूज़ किया है, रेड कलर भी है। आ, हो सकता है ये painting इसमें बहुत क्लियर नहीं दिख रही है कैमरे में, बट यहाँ पे मैंने orange colour, red colour and white colour का यूज़ किया है। ये तीन शेड जो है मैंने इस ट्री के जो लीव्स हैं उनको बनाने के लिए यूज़ किया है। तो ये हमारी painting बन चुकी है ऑलमोस्ट। और अभी ये पूरा होने के बाद हम इसका जो सेलो टेप है, जो साइड साइड में हमने पेस्ट किया हुआ है, उसको हम हटाएंगे। तो उसको हटाने के बाद जो है मेन जो painting का जो लुक आता है वो आपको समझ में आएगा। painting बनाने के बाद आपको, क्योंकि हमने पहले बैकग्राउंड बना लिया था, बैकग्राउंड को सूखने के बाद ही आप ये कलर करोगे। जब तक बैकग्राउंड नहीं सूखेगा अगर आप इसको बना दोगे तो ये गड़बड़ हो जाएगा। हमारी painting बन के तैयार हो चुकी है, जो हमारी फर्स्ट painting है। और इसका मैं सेलो टेप हटा रही हूँ इस तरीके से। सेलो टेप को बहुत ही केयरफुली हटाना है आपको। ये हमारी सेकंड painting है और इस painting में आ, मैं थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट आर्ट बनाने वाली हूँ। इसको abstract painting आप बोल सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारे बेसिक शेप्स का यूज़ करूँगी मैं। तो आप इस इस क्योंकि इसकी जो टेक्निक है इस painting की थोड़ी सी डिफरेंट है, तो इसको आप बहुत ध्यान से समझ समझना, क्योंकि ज़रा सी भी गड़बड़ हुई तो सारे कलर एक दूसरे में मर्ज हो करके बहुत ही गंदा कलर बना सकते हैं। तो आपको Sponge का हमेशा ध्यान रखना है कि Sponge साफ़ हो, कलर ड्राई हो, कलर बहुत ज़्यादा गीले नहीं हो। और Sponge को जैसा भी आपको टेक्सचर देना है उसके अकॉर्डिंग आप उस Sponge का यूज़ करोगे। आप चाहो तो उसको राउंड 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 करके भी यूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो उसको कर्व्स में भी यूज़ कर सकते हो। अभी फ़िलहाल मैं इसको इस तरीके से यूज़ कर रही हूँ, जैसा कि आप देख सकते हो।
यहाँ पे आ, क्योंकि abstract painting बना रही हूँ मैं तो मैंने आ, दो तीन कलर चार कलर का यूज़ किया है। इसमें ब्लू है ग्रीन है और रेड है येलो है और ऑरेंज तो आप कह सकते हो कि उन दोनों के बीच का शेड है। तो इस तरह से painting में हम कलर आप चाहो तो और भी बहुत सारे फैंसी कलर्स बना के painting में लगा सकते हो क्योंकि ये हमारी painting बहुत छोटी है तो इसमें बहुत ज़्यादा कलर्स नहीं लगा सकते। इस तरह से आपको लगता है आप कोई कलर बढ़ाना चाहते हो तो आप उसको बेशक बढ़ा सकते हो। और painting में क्योंकि मुझे थोड़ा सा लाइंस देनी थी ज़िगज़ैग करके तो मैंने ज़िगज़ैग करके लाइन जो है हल्के से ड्रॉ कर लिया है पेंसिल से। और उसके बाद मैं स्केल रख करके स्केल के ऊपर से Sponge को यूज़ कर रही हूँ। Sponge में हम पहले लाइट कलर यूज़ करेंगे। Light colour in the sense मतलब बिल्कुल लाइट नहीं, जो बैकग्राउंड में यूज़ किया है उससे डार्क then थोड़ा सा और डार्क कलर यूज़ करेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, पहले मैं लाइट कलर यूज़ करूँगी एंड उसके आगे मैं उसको क्योंकि जहाँ पे हमें फिनिशिंग लाइन चाहिए वहाँ पे हमें थोड़ा डार्क कलर चाहिए। आप चाहो तो स्ट्रोक भी कर सकते हो, ब्रश का यूज़ कर सकते हो उसको अलग से डिफ़ाइन करने के लिए। पर ये मुझे टेक्निक जो है ये बहुत ही ज़्यादा इजी लगती है, इसलिए मैं ये आपके साथ शेयर कर रही हूँ। I hope आपको भी बहुत इजी लगेगा। और इस तरीके से, और स्केल का आप ध्यान रखना कि जब आप painting बना रहे हो तो स्केल जो है वो आपका बिल्कुल भी साइड चेंज नहीं करना चाहिए। आपका स्केल जो है एक ही डायरेक्शन में होना चाहिए, क्योंकि जब हम कलर लगा रहे हैं तो वो एक साइड पे कलर लग रहा है उसके, तो अगर आप स्केल का डायरेक्शन चेंज कर दोगे तो वो कलर जो है painting के ऊपर लग जाएगी। और यहाँ पे मैंने, क्योंकि जो मेरा एक्रेलिक कलर का जो ट्यूब था उसका जो कैप है वो थोड़ा बड़े साइज़ का है, तो painting के अकॉर्डिंग वो सही था, तो मैं उसमें कोई भी कलर जो आपको लगता है सूटेबल होगा जिस भी एरिया के लिए, आप उसको उसमें कलर में हल्का सा डिप करो। कलर यहाँ पे भी बहुत सूखा कलर होना चाहिए, पानी बिल्कुल नहीं लगाना, सिर्फ डायरेक्ट कलर में इसको डिप करना है और painting के ऊपर इस तरीके से यूज़ करना है। आप चाहो तो बड़े कोई बड़ा कैप हो, कोई बड़ी रिंग हो, उसको यूज़ कर सकते हो, then आप छोटे को भी यूज़ कर सकते हो। तो डिफरेंट डिफरेंट क्रिएटिविटी आप दिखा सकते हो।
तो ये हमारी जो painting है ये भी बन के तैयार हो चुकी है और अभी मैं इसका सेलो टेप हटा रही हूँ और बहुत ही आराम से सेलो टेप मैं हटा रही हूँ क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैंने बहुत ही लो क्वालिटी का पेपर यूज़ किया है यहाँ पे, तो मुझे बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना पड़ रहा है। बट कोई भी पेपर हो आपको बहुत ध्यान से करना है क्योंकि इसका जो है बहुत स्ट्रॉन्ग होती है इसकी पकड़। तो अब ये रही हमारी जो थर्ड painting, इसमें हम स्ट्रिप्स का यूज़ करेंगे, मल्टी कलर स्ट्रिप्स बनाएंगे। इसमें हमने रेड कलर का यूज़ किया है, येलो कलर का यूज़ किया है, ग्रीन कलर का यूज़ किया है, ब्लू कलर का यूज़ किया है। तो सेम वही टेक्निक है आ, कि मतलब टेक्निक तो अलग है बट आप कलर का यूज़ जो है वो अपने हिसाब से कर सकते हो। आप जो कलर आपको अच्छा लगता है आप वो कलर इसमें आ, लगा सकते हो painting में। मैंने क्या किया है, जो ट्यूब्स मेरे पास थी उनको डायरेक्ट उन कलर्स को लगाया है एंड उसके ऊपर थोड़ा सा वाइट कलर जो है वो आ, मिक्स किया है। और ब्रश मैं वही यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पे भी हाफ इंच का, सॉरी यहाँ पे मैंने वन इंच का फ्लैट ब्रश यूज़ किया है इसको मिक्स करने के लिए। यहाँ पे एक चीज़ अगर आप करो तो ज़्यादा बेटर बन सकती है ये painting कि आप रेड कलर के ही अलग-अलग शेड यूज़ करो। जैसे कि आप डार्क रेड यूज़ कर लो सबसे नीचे, फिर आप लाइट कलर यूज़ कर लो, लाइट रेड यूज़ कर लो, फिर आप उसमें रेड में थोड़ा और येलो मिला के यूज़ कर लो, then आप बिल्कुल येलो कलर यूज़ कर लो। उससे वो जो है वो मोनोक्रोम के बारे में आपने सुना होगा, तो वो मोनोक्रोम जो है वो शेड्स इस painting में आएंगे तो वो बहुत अच्छा लगेगा देखने में। बट फ़िलहाल मैंने यहाँ पे मल्टी कलर्स का यूज़ किया है और मल्टी कलर पहले फ्लैट यूज़ किया है, then उसके ऊपर वाइट कलर से मिक्सअप किया है। ये लास्ट स्ट्रिप है हमारी जो कि हम इस पे लगा रहे हैं ग्रीन कलर की। इसके बाद हम इसके ऊपर कुछ भी ड्रॉ करेंगे। मैं फ़िलहाल यहाँ पे जो ड्रॉ करने वाली हूँ वो होगा ट्री, बट आप चाहो तो उसकी जगह पे कुछ भी ड्रॉ कर सकते हो। आप चाहो कोई एनिमल ड्रॉ कर सकते हो, आप चाहो तो सन को ड्रॉ कर सकते हो, आप ट्रीज़ को अलग-अलग तरीके से ड्रॉ कर सकते हो, कुछ भी चेंज कर सकते हो इसमें। सिर्फ ये एक तरीका था आपको बताने का कि आप इस तरीके से मल्टी कलर का यूज़ करके भी इस टाइप से painting बना सकते हो। आप चाहो तो इस तरीके से करने के बाद आप फेस को बना सकते हो इसके ऊपर।
तो फ्रेंड्स, ये हमारा बैकग्राउंड जो है ये ऑलमोस्ट बन चुका है। इसको फिर हम इसको ड्राई होने देंगे। जब ये ड्राई हो जाएगा, इसके ऊपर जो भी ड्रॉ करना है हम उसके बाद ड्रॉ करेंगे। अब ये ड्राई हो जाएगा। Then अभी मैं इस पर ट्री बनाने वाली हूँ। मुझे ब्लू कलर जो है वो थोड़ा सा लाइट ज़्यादा लग रहा था, तो मैंने उस पर थोड़ा सा ग्रीन कलर का यूज़ किया है ताकि वो ग्रीन के ग्रीन से बहुत अलग ना दिखे, थोड़ा मिक्स हो जाए। और अब भी यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैंने आपको ये बताया था कि मैं एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ और मैंने ए फोर साइज़ का पेपर यूज़ किया है, बट कुछ चीज़ें एडिशनल होती हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने टूथ ब्रश का यूज़ किया है। जी हाँ बिल्कुल, आप सही समझ रहे हो, टूथ ब्रश जिससे आप टूथपेस्ट करते हो, अपने दांत साफ़ करते हो, वो ब्रश है। तो आपके पास भी कोई भी वेस्ट ब्रश हो या कोई भी नया ब्रश आप लेके यूज़ कर सकते हो। उसमें आपको कलर को क्या करना है, कलर को अच्छे तरीके से लगाना है और कलर को ड्राई रखना है। यहाँ पे भी आपको कलर में पानी का यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा कलर, थोड़ा सा पानी बस लगाना है इस कलर के साथ। एंड ब्रश में लेने के बाद इसके इसको हल्के हल्के हाथों से स्प्रे करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम ऐसा स्प्रे कर रहे हो तो आप पहले किसी ब्लैंक पेपर को ले लो, ब्लैंक पेपर के ऊपर आप स्प्रे करो और स्प्रे जब आप करोगे तो आपको पता लगेगा कि आप कितना किस तरीके से कर रहे हो, तो कितना शेड आ रहा है, कितना फ्लो जा रहा है उसका। तो आपको इससे आइडिया हो जाएगा स्प्रे करने का, क्योंकि जब हम फर्स्ट टाइम स्प्रे करते हैं तो हमसे बहुत सारी गलतियाँ हो जाती हैं, कलर गिर जाता है पेपर के ऊपर। तो अगर आप डायरेक्ट किसी डिज़ाइन के ऊपर इसका यूज़ करते हो स्प्रे painting का, तो वो हो सकता है कि आपका डिज़ाइन ख़राब कर दे। अब मैं, क्योंकि मैंने पहले भी painting में आपको ट्री बताया था, तो ये आपको समझना इसलिए इजी होगा। दोबारा से मैं ट्री बना रही हूँ। बस इस ट्री का ये डिफरेंस ये है इन दोनों में कि ये जो है सेंटर में बना रही हूँ और वो साइड में बनाया था। बट ट्री का जो फ्लो है, उसकी जो ब्रांचेस हैं, उनका आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल भी उसकी जो नेचुरलिटी होती है, जो नेचुरल लुक होता है ट्री का, वो बिल्कुल भी बिगड़ना नहीं चाहिए। painting बनाते टाइम आपको इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। और ब्रांचेस क्योंकि मैं यहाँ पे ब्लैक कलर से बना रही हूँ, आप यहाँ पे ब्लैक कलर का नहीं, आप ब्राउन कलर का यूज़ कर सकते हो, डार्क ब्राउन कलर का यूज़ कर सकते हो। अगर आपका बैकग्राउंड लाइट है तो आप और भी लाइट कलर्स का यूज़ कर सकते हो, ब्लू कलर से ट्री बना सकते हो। तो ये जो कलर्स हैं, क्योंकि ये हमारी जो मॉडर्न painting होती है, जो एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग्स होती हैं, उनमें हमारे पास ये ऑप्शन होता है कि हम किसी भी चीज़ को अपने अकॉर्डिंग उसको चेंज कर सकते हैं, उसको creative बना सकते हैं। जब आप लाइव स्केच करते हो या लैंडस्केप करते हो तो लैंडस्केप में क्या होता है कि आपको बिल्कुल जैसा दिख रहा है सब कुछ वैसा ही बनाना होता है, पर इन पेंटिंग्स में ऐसा कुछ नहीं होता है। ये आप मेमोरी के अकॉर्डिंग, अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग इसको बनाते हो। और painting में आ, क्योंकि मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ सोचा नहीं है, मैंने सिर्फ आपको टेक्निक्स बताई है, टेक्निक्स बताई हुई हैं अलग-अलग। तो painting में आप चाहो तो बहुत अच्छे अच्छे मैसेजेस दे सकते हो, कुछ ऐसा बना सकते हो जिससे लोगों लोग इंस्पायर हों। तो ये हमारा जो ट्री है ये बन के रेडी हो चुका है और ये हमारी उसी के साथ हमारी painting भी ऑलमोस्ट रेडी है। जो मोटे-मोटे ब्रांचेस थे उनको बनाने के बाद मैं थोड़े जो बारीक ब्रांचेस होते हैं उनको वापस से ड्रॉ कर रही हूँ। और ये ड्रॉ होने के बाद मैं इसका जब सेलो टेप हटाऊँगी तो आपको ये बहुत ही सेटिस्फाइंग होता है। जब हम painting बनाने के बाद उसका सेलो टेप हटाते हैं तो painting का जो है वो लुक बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो मुझे ये पार्ट जो है painting का बहुत अच्छा लगता है ड्रॉ करने के बाद। तो ये हो गई हमारी painting रेडी एंड अब हम हटाएंगे इसका सेलो टेप। तो आप ध्यान से हटाओगे। और इसके पहले मैं इसमें लाइट कलर, जैसे कि मुझे शेड दिखाना है कि इस साइड से लाइट आ रही है, इधर से शेड आ रहा है, तो मैं वाइट कलर का यूज़ कर रही हूँ लाइट को शो करने के लिए। ये ध्यान रखना है आपको कि लाइट आप किसी एक ही डायरेक्शन में यूज़ करो तो ज़्यादा बेटर होगा। बिल्कुल अगर आप लाइट दोनों साइड से यूज़ करोगे तो painting जो है वो आपकी अच्छी नहीं लगेगी। तो painting में आपको लाइट जो है वो हमेशा एक साइड से ही यूज़ करना है। आपको इमेजिन करना है कि लाइट किधर से आ रही है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको ये देखना है कि लाइट अगर आपके राइट साइड से आ रही है तो कहाँ कहाँ पे लाइट पड़ेगा, कहाँ कहाँ पे लाइट नहीं पड़ेगा, तो उसके अकॉर्डिंग ये चीज़ होगा। और ये चीज़ें जो होती हैं ऑब्ज़र्वेशन से होती हैं। आप कोई नेचर में कोई भी चीज़ देखते हो, जैसे आप धूप में खड़े हो तो इतना तो आपको समझ में आता होगा कि आप खड़े हो, सन किस साइड है, धूप किस साइड आ रही है। तो सेम यही होता है पेंटिंग्स में भी।
तो ये painting हमारी बन चुकी है और painting बनने के बाद फ्रेंड्स हमेशा painting को किसी, क्योंकि आप पेपर पे बना रहे हो तो painting को किसी फ़ाइल के अंदर उसको अच्छे तरीके से दबा करके रख दिया करो। स्पेशली बच्चे, क्योंकि उनके पास पेपर्स ही अवेलेबल होते हैं, कैनवास तो होता नहीं है, कैनवास बहुत कम होता है। देखा आपने यहाँ पे थोड़ा सा मैंने जल्दीबाजी कर दी तो painting थोड़ी सी फट गई है। तो आपको बहुत ही ध्यान से करना है ताकि ये painting जो है ये फटे ना। और ये लास्ट स्ट्रिप हमने इसकी हटा दी। एंड हमारी जो फोर्थ एंड लास्ट painting है वो अब हम बना रहे हैं। तो उसमें मैंने ब्लू एंड ग्रीन कलर का यूज़ किया है, उसके साथ मैंने लाइट के लिए वाइट कलर का यूज़ किया है, क्योंकि वाइट कलर का यूज़ हम हर कलर के साथ लाइट को दिखाने के लिए करते हैं, वाइट एंड ब्लैक का। तो ब्लैक का हम यूज़ करते हैं डार्क को दिखाने के लिए एंड लाइट का हम यूज़ करते हैं लाइट को दिखाने के लिए वाइट का यूज़ करते हैं। तो आप यहाँ पे भी चाहो तो आप Sponge से कलर कर सकते थे बैकग्राउंड में, बट मैंने यहाँ पे थोड़ा सा रफली स्ट्रोक मतलब ब्रश का यूज़ किया है, थोड़ा रफली। आप चाहो तो Sponge का यूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो स्प्रे का यूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो और भी बहुत सारी टेक्निक्स है, ईयरबड्स होते हैं, कॉटन होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है जिनका आप यूज़ कर सकते हो painting में। तो ये हो चुका है हमारा बैकग्राउंड तैयार एंड यहाँ पे हम डार्क करेंगे एक साइड से, क्योंकि आप जब अभी painting बनेगी तो आपको समझ में आएगा कि हम इस साइड डार्क क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसमें भी हमने राइट साइड से जो है लाइट को दिखाया है, तो इसमें भी लेफ़्ट साइड में मैं डार्क कर रही हूँ। और यहाँ हम बुद्धा का फेस बनाने वाले हैं जो कि हाफ फेस होगा और बहुत ज़्यादा मुश्किल कुछ नहीं बनाया मैंने, बहुत ही इजी बताया है इसलिए आ, क्योंकि ताकि आप इजीली समझ सको इसको। यहाँ पे हमने वन इंच का जो ब्रश है उसका ही यूज़ किया है एंड वाइट कलर लिया है। वाइट कलर में कोई भी कलर मिक्स नहीं किया है, डायरेक्ट उसको painting में यूज़ किया है। इस तरह से जहाँ पे आप चाहते हो कट दिखे वहाँ पे उसको वैसे ही रहने दो, जहाँ पे आप चाहते हो मिक्सअप हो जाए वहाँ पे आप उसको मिक्सअप कर दो।
तो फ्रेंड्स, painting जो है, painting में जो बुद्धा की painting होती है, ये क्योंकि बहुत ही इजी तरीके से आप इसको ना बता सकते हो कि हाँ ये बुद्धा हैं, क्योंकि इनको बनाना बहुत ही आसान है। तो बुद्धा की painting जो है वो आप बहुत ही आसानी से बना सकते हो। हाँ, बट आपको थोड़ा कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा ये painting बनाने के लिए, क्योंकि मैंने इसमें डायरेक्ट कलर से यूज़ किया है, आ, मतलब ब्रश से कलर्स का स्ट्रोक दिया हुआ है। तो आपको इतना कॉन्फिडेंट होना पड़ेगा कि हाँ आप जो स्ट्रोक्स यूज़ कर रहे हो वो स्ट्रोक सही ही होंगे, वरना अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हो तो आप बिल्कुल ऐसा नहीं करोगे। आप पेंसिल से पहले ड्रॉ करोगे एंड उसके अंदर फिर कलर फिल करोगे। और अगर आप ऐसे बनाना चाहते हो फ्रीली तो उसके लिए आप थोड़ा ब्लैंक पेपर ले करके ब्रश को चलाओगे, प्रैक्टिस करोगे, then उसके बाद आप painting के ऊपर उस चीज़ को यूज़ करोगे। तो ये हमने किया लाइट कलर एंड अभी इसके बाद हम करेंगे डार्क कलर। और डार्क कलर करने के बाद अभी सेकंड टोन करने के बाद फिर हम इसमें थर्ड टोन भी देंगे। और इनका जो है ये टीका अभी ड्रॉ नहीं किया था हमने, तो वो टीका मैं बना रही हूँ इस पर। दूसरे साइड में बिल्कुल भी कुछ फेस का कोई भी पार्ट नहीं दिख रहा था, तो चिक्स का हल्का सा शेड दे दिया मैंने वाइट से। इसको बाद में मैं मर्ज कर दूँगी। अभी आपको देख के ये लग रहा होगा कि ये कैसे बनी है painting, बट ये जो है ये painting बहुत ही सिंपल शोवर होती हैं, बहुत ही अच्छी लगती हैं। इसको मर्ज करने के लिए मैं स्प्रे का यूज़ कर रही हूँ। तो सेम वही टूथ ब्रश है, टूथ ब्रश में कलर को लगा करके मैं उसको स्प्रे कर रही हूँ। और स्प्रे करने के बाद इसको सूखने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, क्योंकि जब आप स्प्रे करते हो ना तो कलर जो है ड्रॉप ड्रॉप जा कर के चीज़ें मतलब painting के ऊपर वो कलर गिर जाते हैं। तो इसलिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, इसको सूखने का वेट करो आप, जब ये सूख जाए उसके बाद ही इसके ऊपर कुछ काम करना। तो यहाँ पे अब हमने, जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैंने जो सेकंड टोन है उसको करना शुरू किया। और उसको आपको ये ध्यान रखना है, जैसे आपने पहले वाइट कलर किया था तो वाइट कलर के साथ अगर आपने कोई भी गलती की है, कुछ भी गलत है, तो आप ये ट्राई करो कि आपका सेकंड टोन में वो गलती जो है वो छिप जाए। और अगर आपकी सेकंड टोन में भी वो चीज़ आप नहीं छुपा पाते हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि थर्ड टोन में तो डेफिनेटली आपने जो भी मिस्टेक्स की हुई हैं उनको आप कवर कर लो।
और इस तरह से आप नोज़ जो है बना सकते हो, क्योंकि हम यहाँ रियलिस्टिक नोज़ नहीं बना रहे हैं, सिंबॉलिक नोज़ बना रहे हैं, तो ऐसे आप ड्रॉ कर सकते हो। और अभी जो है ये ब्रश मैं पॉइंट फाइव का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे हमने बहुत बारीक काम नहीं किया, इसलिए बहुत छोटे ब्रश का यूज़ नहीं करेंगे। और painting छोटी है इसलिए पॉइंट फाइव का यूज़ कर रहे हैं ब्रश, वरना अगर painting बड़ी होती तो आपको ten point, twelve point, sixteen point ऐसे करके आपको ब्रश जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। और बुद्धा की आइज़ जो होती हैं वो थोड़ी सी खुली होती हैं और बंद होती हैं, तो इस तरीके से हम आइज़ को बनाएंगे। फ्रेंड्स, जो बुद्धा की painting हम घरों में लगाते हैं उससे एक बेनिफिट होता है, वो जो है वो आपके घर में जो है ना एक पीस क्रिएट करता है। तो जिसके भी घर में बुद्धा की painting आप देखोगे आपको बहुत ही पीसफुल लगता है वो देखने में, तो इसलिए बुद्धा की painting लोग प्रेफर करते हैं घरों में लगाना, क्योंकि इसमें कलर्स भी बहुत सारे होते हैं, तो कलर्स देख के तो वैसे ही लोग आ, सबका मूड अच्छा हो जाता है। और अभी मैं यहाँ पे ब्लैक कलर का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि सेकंड टोन जो है वो हमने काफ़ी डार्क लिया था, तो अब उससे डार्क हम कलर नहीं लेते, तो उससे डार्क जो है सबसे डार्क क्या होता है, ब्लैक ही होता है। तो अभी हम ब्लैक कलर का यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पे भी थोड़ा सा डार्क करेंगे, क्योंकि राइट साइड में हमने थोड़ा डार्क पोर्शन को रखा हुआ है, तो लिप्स का भी डार्क पोर्शन जो है वो यहीं पे हम बनाएंगे। एंड ये जो है ये लिप्स के नीचे का जो डार्क पोर्शन है वो है, क्योंकि बुद्धा जो हैं उनको बहुत ही चब्बी दिखाते हैं, तो इसलिए उनका थोड़ा सा उनका जो चिन्ह है वो भी काफ़ी गोल सा बबली सा होगा, तो इसलिए इस तरीके से हमने इनको बनाया है। और इनका जो टीका है उसको लास्ट में हम ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे टीका मैंने थोड़ा ज़्यादा बड़ा कर दिया है, तो फिर से मैं यही कहूँगी कि आप पे डिपेंड करता है, आपको जो अच्छा लगता है आप वो करो, आप अपनी क्रिएटिविटी दिखाओ। मेरा काम है आपको गाइड करना, मैं गाइड कर रही हूँ, लेकिन आपको ये नहीं सोचना है कि आपको कॉपी करना है। आप सीखो, आप सब कुछ देखो, लेकिन आप अपनी क्रिएटिविटी ज़रूर दिखाना।
बुद्धा की painting में आपने अक्सर करके लोटस का फ्लावर देखा होगा, तो उसके पीछे आ, कुछ है, उसका मीनिंग है, बट वो मैं फिर कभी अगर आपसे आ, ऐसे बात होती है तो मैं आपको बताऊंगी। तो इसलिए यहाँ पे हमने फटाफट से फ्री हैंड थोड़े बहुत लोटस के लीव्स ड्रॉ कर दिए हैं ब्लैक कलर से, क्योंकि डार्क पोर्शन में किया है इसलिए वो ज़्यादा हाईलाइट नहीं हो रहा है। और ये हो चुकी है हमारी painting तैयार और हमने सेलो टेप हटा दिया। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.